तो hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं LG की लाइनअप लगी हुई है और आज जो मैं आपको रिव्यू दूंगा वो LG के 1.5 टन के 5 स्टार का रिव्यू दूंगा। तो फ्रेंड्स, इसका जो मॉडल है TS-Q19GWZE model है, जो कि आज आपको मैं रिव्यू देने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि वीडियो काफी यूजफुल रहने वाली है। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इस 5 स्टार के कूलिंग कैपेसिटी की। तो इसकी जो कूलिंग कैपेसिटी है फ्रेंड्स, 5000 what की इसकी रेटेड कूलिंग कैपेसिटी है। अगर ये मैक्सिमम स्पीड पे चलता है तो 5800 वॉट के करीब इसकी कूलिंग कैपेसिटी आती है। तो फ्रेंड्स, 5 स्टार का एसी है तो इसकी ISER value क्या होगी? तो इसकी जो ISER value है 5.20 है। ISER value क्या होती है? Indian seasonal energy efficiency ratio, जो कि एक गवर्नमेंट संस्था देती है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं एनुअल पावर कंजम्पशन की, यानी यूनिट पर ईयर की, यानी एक साल में कितनी यूनिट ले रहा है। तो 744.99 यूनिट पर ईयर ये ले रहा है। नॉइज लेवल की बात करते हैं कि अगर एक 1.5 टन के 5 स्टार अगर चलता है रूम के अंदर तो उसकी नॉइज लेवल कितनी होती है। तो इसकी जो नॉइज लेवल है 31 dB के करीब इसकी नॉइज लेवल है। और पावर इनपुट की बात करते हैं तो 1284 के करीब इसका पावर इनपुट है, जो कि बिजली की खपत करता है स्टार्टिंग में। ठीक है, <clears throat> अब इसके कुछ यूनिक फीचर की हम बात कर लेते हैं कि इसमें क्या क्या यूनिक फीचर है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके कंप्रेसर की, कि इसमें आपको ड्यूअल रोटरी कंप्रेसर आता है, जिसको कंपनी एसी में आपके LG जितने भी एसी आते हैं सभी में ड्यूअल इन्वर्टर लिखा हुआ आया था, जो कि एक टाइप से पेटेंट है। जब भी कोई व्यूवर्स आता है, कस्टमर्स आते हैं, तो वो डायरेक्टली बोलते हैं हमें ड्यूअल इन्वर्टर वाला एसी चाहिए, यानी LG का नाम, ड्यूअल इन्वर्टर LG का नाम। तो इसमें होता क्या है, ये आपका 16 से 52 डिग्री एम्बिएंट टेम्परेचर तक जाता है और इसकी जो रोटर्स होते हैं उसके अंदर दो रोटर्स होते हैं जो कि स्मूथली वर्क करते हैं और नॉइज लेवल काफी कम करते हैं और काफी हद तक एनर्जी सेविंग के लिए बेस्ट माना जाता है ये। इसमें नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं तो इसमें आपको AI plus 6 in 1 technology आता है कन्वर्टेबल। तो AI plus intelligence, तो इसमें फायदा क्या होता है कि ये एसी एक टाइप से सेंस करता है रूम के टेम्परेचर को और डीपली चेक करता है, उसी के द्वारा ही ये कूलिंग प्रोवाइड करता है रूम के अंदर ऑटोमेटिकली। आपको कोई भी रिमोट छेड़ने की जरूरत नहीं है, खाली AI का बटन दबा दीजिए, वहीं से ये ऑटोमेटिकली सेंस कर लेगा। ठीक है, 6 in 1 मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि इस एसी को आप निचले मोड पे भी यूज कर सकते हो और अपर मोड पे भी यूज कर सकते हो। यानी इसमें आपके 6 टाइप के मोड्स आते हैं, जैसे कि आपका 40% पे होता है, ये 80% पे होता है, 60% पे होता है, 100% पे होता है, AI mode पे होता है और आपका 110% पे भी ये जाता है। यानी इसको आप डिफरेंट डिफरेंट मोड के हिसाब से चला के कूलिंग को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो और प्लस बिजली की सेविंग काफी हद तक कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसमें 2024 में जो लेटेस्ट फीचर आया है इनका है एनर्जी मैनेजर। एनर्जी मैनेजर का क्या है काम फ्रेंड्स? एनर्जी मैनेजर का ये काम है कि आप अपने एसी को कितनी पावर कंजम्पशन यूज़ करवा रहे हैं, यानी कि आपको कितना पावर यूज़ करना है एसी का, आपको कितना एसी आप यूज़ करते हो। और इसको एक स्मार्ट थिंग इसमें फीचर्स आता है आपका वाईफाई वाला, तो उसमें क्या होता है, उसमें आप अपने एसी को यूज़ कर सकते हो अपने हिसाब से कि आपको कितना बिजली का कंजम्पशन चाहिए, यानी आप अपने हिसाब से उस एसी को सेट कर सकते हो कि मेरे को महीने का इतना बिजली का बिल चाहिए, इससे एक्स्ट्रा नहीं चाहिए। तो एक टाइप से ये Energy Manager का काम होता है बिजली की सेविंग करना और आपको ये बताना पहले से ही कि मेरा बिजली का बिल कितना आने वाला है, क्योंकि जब एसी आप चलाते हो तो आपको कुछ कंफर्मेशन नहीं रहती है कि मेरा बिजली का बिल कितना आएगा। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो अपने बिजली का बिल, यानी पता कर सकते हो कि मेरा बिजली का बिल कितना आएगा महीने का, पहले से आपको पता चल जाएगा, ताकि आपका बजट जो है वो आपका बजट भी बना रहे। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके नेक्स्ट फीचर की। LG ThinQ इसमें फीचर आता है जो कि वाईफाई वाला है, यानी जैसे कि मैंने आपको बताया था एनर्जी मोड, तो वाईफाई के थ्रू, मोबाइल के थ्रू आप इस एसी को ऑपरेट कर सकते हो। घर में कहीं पे भी बैठे और बाहर से कहीं से भी आप इस एसी को यूज़ कर सकते हो। प्लस साथ ही साथ इसमें क्या होता है, वॉइस कंट्रोल के द्वारा भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। घर में एलेक्सा वगैरह है तो उसके द्वारा भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। अब बात करते हैं इसमें नेक्स्ट फीचर की। तो इसमें आपको 4 वे एयर स्विंग आता है। 4 वे एयर स्विंग का काम क्या होता है फ्रेंड्स, जब ये एसी चलता है तो left to right and up to down moving करता है, जिससे कि कॉर्नर टू कॉर्नर आपको प्रोवाइड कूलिंग देता है। एयर थ्रो की बात करते हैं तो इसका जो एयर थ्रो होता है फ्रेंड्स 15 मीटर का इसका एयर थ्रो होता है, यानी इसकी जो एयर थ्रो है दूर तक होती है और इसका जो इंडोर साइज है वो बड़ा भी है, यानी जितनी जल्दी ये कूलिंग प्रोवाइड करेगा उतनी जल्दी रूम आपका ठंडा होगा और बिजली की उतनी जल्दी सेविंग होगी। अब हम बात कर लेते हैं इसमें नेक्स्ट फीचर की। इसमें आता है him clean feature. Friends him clean से आप समझ ही गए होंगे, हिम का मतलब हो गया एक टाइप से बर्फ, ठीक है। तो हिम क्लीन फीचर में क्या होता है, जब हमारा एसी यूज होता है और जो उसको यूज करने के बाद जो इवेपोरेटर कॉइल पे डस्ट पार्टिकल काफी हद तक जम जाती है फिल्टर के नीचे इवेपोरेटर कॉइल पे, तो उससे क्या होता है एसी ब्लॉकेज हो जाता है और हमें बैड स्मेल्स भी आती है और प्योर एयर नहीं मिल पाती है और एसी की जो एयर होती है वो कम हो जाती है। तो हिम क्लीन फीचर का काम क्या होता है, ये एक टाइप से क्या करता है, ये आपका इवेपोरेटर कॉइल को फ्रॉस्ट करेगा, उसके बाद इसको क्या करेगा, मॉइस्ट करेगा, उसके बाद इसको प्रॉपर तरीके से ड्राई करेगा, जिससे कि ये प्रॉपर तरीके से आपका जो इवेपोरेटर कॉइल है वो प्रॉपर तरीके से क्लीन हो जाएगी। साथ ही साथ इसमें HD filter मिलता है जो कि एंटीवायरस प्रोटेक्शन के साथ होता है, यानी ये फिल्टर जो होता है वो डस्ट पार्टिकल्स को रोकने का काम करता है। अब हम बात करते हैं इसके नेक्स्ट फीचर की, 5 स्टार में जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें आपको ADC sensor मिलता है। ADC sensor 3 type से वर्क करता है, जो कि स्टेप टू स्टेप एसी को चेक करता है। यानी क्या होता है, एम्बिएंट सेंसर होता है, डिस्चार्ज सेंसर होता है और कंडेंसर सेंसर होता है। 3 टाइप के सेंसर होते हैं जो कि चेक करता है एसी को और बताता है कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। लो गैस डिटेक्शन का भी इसमें फ्रेंड्स ऑप्शन आता है। लो गैस डिटेक्शन में क्या होता है, ये CH38 लिखा हुआ आता है, यानी आपको पता चल जाएगा कि इसमें गैस कम हो रही है, यानी लो हो रही है। तो ये होता है आपका लो गैस डिटेक्शन का।
अब बात कर लेते हैं इसमें नेक्स्ट फीचर की, तो इसमें आपको ओशन ब्लैक प्रोटेक्शन भी आता है फ्रेंड्स। ओशन ब्लैक प्रोटेक्शन में क्या होता है, ये जो एसी की कॉइल्स वगैरह होती है आपकी, एसी के कॉइल जो कॉर्नर में होती है वहां पे क्या होता है, वहां पे स्पेशली एक ब्लैक कलर की कोटिंग की जाती है जो कि काफी हद तक आपके एसी को सेफ रखता है सल्फर वगैरह से और गैस लीकेज की वजह से। अब बात कर लेते हैं तो कंपनी इसमें आपको स्पेशली एक फीचर और देती है जिसमें कि R32 gas आती है। R32 gas में क्या होता है, रेफ्रिजरेंट जो होती है काफ़ी ठंडी मानी जाती है और ओजोन लेयर को ये हार्म कम करती है और ये इको फ्रेंडली रेफ्रिजरेंट होती है। फ्रेंड्स इसमें स्टेपलर फ्री ऑपरेशन भी मिलता है। स्टेपलर फ्री ऑपरेशन में क्या होता है फ्रेंड्स, ये एसी आप विदाउट स्टेपलर भी चला सकते हो, यानी कंपनी ने इसकी जो वोल्टेज रेंज है काफ़ी नीचे से दे रखी है, जिसकी वजह से आपको इसमें स्टेबलाइजर लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो यानी स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन को आप वर्क करवा सकते हो। अब बात करते हैं इसमें कॉपर की, तो फ्रेंड्स इसमें आपको 100% ग्रोविंग कॉपर मिलता है। कॉपर जो होता है ड्यूरेबल होता है, लॉन्ग लास्टिंग होता है और काफ़ी हद तक रिपेयरेबल भी होता है। और ये एसी जो कॉपर होता है आपका वो कूलिंग के मामले में बेटर माना जाता है। तो फ्रेंड्स अगर इसके इंडोर की और आउटडोर की डायमेंशन की बात करते हैं, क्योंकि कभी कभार क्या होता है कस्टमर्स एसी ले लेते हैं और उनको कंफर्मेशन नहीं रहती है कि वहाँ पे जगह है या नहीं है, तो इसी के साथ साथ मैं इस वीडियो में आपको डायमेंशन भी बताऊंगा जो कि आपकी विड्थ, हाइट और डेप्थ में रहेगी। सबसे पहले मैं आपको इंडोर की बताऊंगा। जो इंडोर है इसका 998 इंटू हाइट जो है 345 और इसकी डेप्थ जो है 210 के करीब होने वाली है। आउटडोर की बात करते हैं तो 770 विड्थ आती है, हाइट जो आती है इसकी 545 आती है और डेप्थ जो आती है इसकी 288 के करीब आती है। तो फ्रेंड्स इसका वजन भी देख लेते हैं। जो आपका इंडोर है 5 स्टार का 11 kg इसका वजन है और जो आउटडोर होता है 30 kg का इसका आउटडोर का वजन है। तो फ्रेंड्स ये था 1.5 टन के 5 स्टार का रिव्यू। अगर आपको इस मॉडल के बारे में कुछ भी पूछना हो तो जरूर पूछे और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you.